Good morning friends, today is 11th January 2017 और आज के the Hindu editorial discussion में हम चल रहे हैं आज के आर्टिकल डिस्कस करने। और इस आर्टिकल को डिस्कस करने से पहले हम थोड़ी सी बातें कर लें कि आखिर हम editorial क्यों पढ़ते हैं, क्यों डिस्कस करते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सबसे पहले न्यूज़पेपर पढ़िए, editorial पढ़िए, देन आफ्टर आफ्टर लेक्चर को सुनिए, वीडियो सुनिए, जिससे आपको कुछ ज़्यादा समझ में आएगी। और उसके फ़ायदे क्या हो सकते हैं, क्योंकि जो editorial होता है वो रिसेंट करंट अफेयर को कवर करता है, जिसमें national as well as international जो भी करंट अफेयर्स, करंट इशूज है, उस सारे एस्पेक्ट्स को कवर करता है। अगर हम रेगुलर बेसिस पर इस चीज़ को कंटिन्यू रखते हैं और एक रेगुलर टाइमिंग बनाकर इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो हमें करंट अफेयर काफ़ी अच्छे से कवर हो, हो जाती है, जो सारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। ओके फ्रेंड, और सबसे बड़ी चीज़ नोट मेकिंग हमें बनाना चाहिए। जो भी हम editorial पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर, आई मीन कि जो भी न्यूज़पेपर तो पूरी पढ़नी चाहिए जो, और सबसे बड़ी चीज़ कि हमें क्या नहीं लिखना है, क्या नहीं पढ़ना है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, वो इम्पोर्टेंट है। तो उस चीज़ को हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा कि हाँ क्या इम्पोर्टेंट नहीं है, और जो इम्पोर्टेंट है उसको नोट मेकिंग बनाए, फिर टाइम टू टाइम उस चीज़ को रिवाइज करें। वीक में संडे को editorial नहीं आता है तो उस चीज़ को रिवाइज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, editorial से क्या क्या और भी फ़ायदा हो सकते हैं। ये तो सबसे पहले कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करता है, वोकेबुलरी पार्ट को इम्प्रूव करता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और बहुत सारे लोग सजेस्ट भी करते हैं, जो भी मेंटर्स होते हैं वो सजेस्ट करते हैं कि हाँ आप editorial पढ़िए, specially for the Hindu editorial pages. उससे कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होगी, वोकेबुलरी पार्ट के साथ साथ आपका करंट अफेयर इंप्रूव होगी। दूसरी चीज़ जो बैंक से, बैंकिंग सेक्टर में या फिर जितने भी और एग्जामिनेशन होते हैं इंग्लिश की, वहाँ पर इस editorial से बहुत फ़ायदा मिलते हैं। एक तो जो रीडिंग कंप्रिहेंशन आता है, अगर हमें एफिशिएंसी होगी, हम जितना एफिशिएंट होंगे editorial पढ़ने, उतनी अच्छे से हम रीडिंग कंप्रिहेंशन सॉल्व कर सकते हैं। पैराजम्बल, अगर हम नोट मेकिंग बनाते हैं तो हमें ये जो पैराजम्बल होता है इसमें पाँच से छः क्वेश्चन बेस्ड होते हैं, तो हम अच्छे से अरेंज कर सकते हैं, हमारा माइंड काम करेगा। क्योंकि हमें इन सभी चीज़ों से बहुत ज़्यादा डर लगता है। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको डर लगता है इंग्लिश को लेकर, और बहुत सारे एस्पिरेंट इंग्लिश में कट ऑफ तक क्लियर नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ को इम्प्रूव करें। अगर हम आज से अभी से स्टार्ट करते हैं, क्लोज टेस्ट भी आता है। क्लोज टेस्ट तो आई मीन कि इकोनॉमिक बेस, सोशल बेस होता है, जो रिसेंट टॉपिक पर ही होते हैं, रिसेंट सिनेरियो पर होते हैं। ओके, अब हमने एक ट्रेंड देखा है, जैसे कि S S C H S L हुआ, सी जी एल हुआ, या फिर बैंकिंग के जो भी मेन पेपर, उसमें डिस्क्रिप्टिव आ रहा है, आने लगा है। डिस्क्रिप्टिव पेपर मतलब कि ऐसे पूछ लेते हैं, टाइप करना है, लेटर लिखना है, दिस टाइप। अगर हम अपना नोट बना रहे हैं उसमें क्या इंपॉर्टेंस है उसे, तो हमारे माइंड और इम्प्रूव होगा, ब्रॉड होगा, जिस वजह से हमें ऐसे या फिर लेटर लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और तो और हम आंसर दे सकते हैं अपने वर्ड में, क्योंकि अपना वर्ड होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। सो फॉर फ्रेंड, आप इन सभी चीज़ों को फॉलो कीजिए रेगुलर बेसिस पर। ओके फ्रेंड, आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि आज के क्या-क्या इंपॉर्टेंट editorial. वेल फ्रेंड, आज के जो आर्टिकल है, ये जो आर्टिकल है तमिलनाडु में जो पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें 11 अपॉइंटमेंट हुई है, जिसको मद्रास हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया था। उसके कोर्ट संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि फिर से अपॉइंट करना है, उसके रिगार्डिंग आर्टिकल है। ये जो आर्टिकल है यूएस में जो ईमेल लीक हुआ था और उसका इलेक्शन पर क्या इफेक्ट पड़ा था उससे रिगार्डिंग है। और ये जो आर्टिकल है हमारे जो आर्मी चीफ है उन्होंने एक इंडिया टुडे इंटरव्यू दिया है और उसमें कोल्ड स्टार्ट की बात की है, तो उसके बारे में डिस्कस करना है। तो हम ये तीनों आर्टिकल डिस्कस करेंगे आज के इस editorial DISCUSSION में। कोई फ्रेंड, तो आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं। फ्रेंड्स, ये जो आर्टिकल है तमिलनाडु के जो पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें अपॉइंटमेंट हुआ था कुछ दिन पहले और एलेवेंथ अपॉइंटमेंट हुई थी, जिसको मद्रास हाई कोर्ट ने 22 दिसंबर 2016 को हटा दिया था उस ऑर्डर को। और फिर और अभी फिर से सुप्रीम कोर्ट ने बोला है तमिलनाडु गवर्नमेंट को कि आप फिर से उस अपॉइंटमेंट को प्रोसेस कीजिए। ओके फ्रेंड, तो ये क्यों हुआ था? तो जो मद्रास हाई कोर्ट के जो फर्स्ट बेंच ऑफ जस्टिस थे S K Kaul and justice R Mahadevan, उन्होंने बोला था कि ये जो अपॉइंटमेंट है ये मिसकंसेप्शंस हुए हैं इन अपॉइंटमेंट में, इसमें रूल्स एंड रेगुलेशन जो भी नॉर्म्स है उसको ध्यान में नहीं रखा गया है, इंडिपेंडेंट एक अपॉइंटमेंट नहीं है, इसमें गवर्नमेंट की पॉलिटिक्स है जिसके लिए। इसमें एक फैक्ट ये भी है कि ग्यारह जो मेंबर थे, इलेवन मेंबर, उसमें एक फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट जज हैं वी रामामूर्ति, वो भी इसमें थे। उन्होंने अपने सर्विस के लिए एक्सटेंशन की रिक्वेस्ट की थी, बट गवर्नमेंट ने ये बोलकर हटा दिया था कि वो फ्रेश सर्विस सिलेक्शन के लिए एलिजिबल नहीं है फ्रेंड। ओके फ्रेंड, तो सबसे पहले चीज़ की जो पब्लिक सर्विस कमीशन के जो पोस्ट थी ये तीन साल से वैकेंट थे, बट जैसे असेंबली इलेक्शन पास में आया तो इन सभी चीज़ों को फुलफिल करने की प्रोसेस हो गई और विद इन अ डे अपॉइंट कर दिया गया और जितने भी बायोडाटा सबमिट किया गया और अपॉइंटमेंट हो गया। तो मेन इशू ये हो रहा है इस अपॉइंटमेंट में कि जो क्या इलेवन जो भी अपॉइंट हुए थे वो एलिजिबल एलिजिबल थे और नहीं थे। तो ये सभी चीज़ें एक पॉलिटिकल पैट्रोनेज है जिसने सिस्टम को स्पॉइल कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही इसमें तमिलनाडु गवर्नमेंट को ये बोला है कि आप फिर से फ्रेश अपॉइंटमेंट कीजिए, प्रोसेस से कीजिए जिसमें जो भी पब्लिक सर्विस कमीशन है उनकी इंटीग्रिटी कैलिबर कैलिबर को और क्वालिफिकेशन को देखा जाएगा। और अब देखना यह है कि तमिलनाडु गवर्नमेंट अपनी पॉलिटिकली पॉलिटिक्स को इसमें कैसे इन्वॉल्व करती है या फिर प्रोसेस जो भी अपॉइंटमेंट है उसको फिर से उसकी उसकी इंटीग्रिटी को बनाए रखती है, उनके प्रिंसिपल को मेंटेन करती है। ओके फ्रेंड, अब जो नेक्स्ट आर्टिकल है उस पर हम फोकस करते हैं फ्रेंड। फ्रेंड्स, ये जो आर्टिकल है जो अभी अभी जो आ, कुछ दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप की विक्ट्री हुई थी यूएस प्रेसिडेंसी इलेक्शन में, उसके रिलेटेड है। उसमें इस बात को हाईलाइट किया जा रहा है इस आर्टिकल में कि जो ईमेल हैकिंग का जो भी इशूज आए थे रसिया थ्रू, और अभी दिसंबर में बराक ओबामा ने जो रशियन डिप्लोमेट थे थर्टी फाइव उनको वापस भेज दिया था, उससे रिलेटेड। तो इसमें ये बताना चाह रहे हैं कि जो रिपोर्ट अभी F B I, C I A and N S A ने दिया है कि हाई कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंशियल है कि हाँ जो भी ईमेल हैकिंग हुआ है वो इलेक्शन को अफेक्ट किया और डोनाल्ड ट्रंप की विक्ट्री को सपोर्ट किया और जो भी वोटर्स हैं वो मूव हुए, कन्वर्ट हुए। तो इन सभी बारे में ये बता रहे हैं क्योंकि जो भी एंटी सिक्रेसी ग्रुप है जैसे विकीलीक्स हुआ या फिर ब्रॉडर मीडिया हुआ, उनको इंफॉर्मेशन पास हुआ जिस वजह से जो भी इलेक्शन था वो अफेक्टेड हुआ। और इस इसका रिजल्ट ये हुआ कि जो बराक ओबामा है उन्होंने रशियन डिप्लोमेट को वापस भेज दिया 24 आवर के 72 आवर के अंदर में, वो भी जस्ट लास्ट मंथ दिसंबर में, और जो कि काफ़ी बड़ी इशू है। बट उसके बावजूद भी रशियन जो प्रेस प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन वो चुप रहे, वो बस ये बोल रहे हैं कि हाँ अब तो बराक ओबामा जो जा रहे हैं उनकी लास्ट टाइम है ट्वेंटी जनवरी तक, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप आएंगे, उनकी जो पॉलिसी है फॉरेन पॉलिसी है उसके बाद वो कुछ एक्शन लेंगे, बोलेंगे। सबसे बड़ी बात है कि यूएस में हमारे यहाँ ईमेल की उतनी खास इंपॉर्टेंस नहीं मानी जाती, बट यूएस हुआ या फिर रसिया हुआ, वहाँ पर जो ईमेल होता है एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट के तौर पर माना जाता है। ओके फ्रेंड, और ऐसा है नहीं कि कुछ रिपोर्ट ये भी बोलते हैं कि यूएस ने भी दूसरे देश के इंटरनल इलेक्शन में इंटरफेयर किया है, यहाँ तक कि साउथ अमेरिका एंड रसिया में भी इंटरफेयर किया 1996 में।
बट ये देखना है कि हाँ जो भी ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी है वो एक डिजिटल यूनिवर्स बनने जा रहा है तो क्या यहाँ पर ईमेल हैकिंग और फ्रॉड न्यूज़ जो भी है वो हाईलाइट रहेंगे? और आने वाले टाइम में यूएस और रसिया रिलेशन क्या होने वाले हैं? इस चीज़ को अब देखना है जब डोनाल्ड ट्रंप आते हैं तो उस समय क्या अफेक्टेड होगा। ओके फ्रेंड जो नेक्स्ट आर्टिकल है उसको हम डिस्कस करते हैं। वेल फ्रेंड ये जो आर्टिकल है taking cold start out of the freezer okay friend इसको, इसके जो राइटर हैं वाल्टर सी लैडविक थ्री ये एक लिटरर हैं जो इंटरनेशनल रिलेशन पर department of war study King College London में एंड बीपी नारंग जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं पॉलिटिकल साइंस के M I T M I T okay friend तो इसके बारे में राइटर बता रहे हैं कि जो हमारे न्यूज़ आर्मी चीफ हैं जनरल बिपिन रावत, जिन्होंने इस न्यू ईयर में कमांड संभाली आर्मी की, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है इंडिया टुडे में ओके फ्रेंड तो वो बता रहे हैं कि उन्होंने कोल्ड स्टार्ट स्ट्रेटजी के बारे में बताया था और जो जनरल रावत हैं उन फिफ्टीन ईयर के जिम्नास्टिक उनके पास एक्सपीरियंस है, वो काफ़ी ज़्यादा टाइम जिम्नास्टिक पे स्पेंड किए हैं ओके फ्रेंड तो इनकी ये स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है? इन्होंने बोला है कोल्ड स्टार तो दो तरह की हो सकती है कि हाँ या तो ये कोल्ड स्टार करें या फिर जो हमारी इंडियन आर्मी है वो एग्रेसिव या ऑफेंसिव होकर टेरर के खिलाफ फेस करे ओके फ्रेंड और इस चीज़ को गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छे से क्लेरिफाई किया है कि जो हमारे कोल्ड स्टार के बारे में कि हाँ country's interest when it was the first announced and uh, such uncertainty is unhelpful today. Uh, cold stars करनी uh, सही हो सकती है जनरल राव के जो स्टेटमेंट दिया है उन्होंने। अब दूसरी बात होती है कि हाँ पाकिस्तान सेंटर के रिलेशन क्या ऑप्शन हो सकते हैं? क्या उसके खिलाफ कोल्ड स्टार हो सकता है? क्या पाक को पनिश करना चाहिए जो भी टेररिस्ट अटैक होते हैं इंडिया पर बिना किसी इंफॉर्मेशन के, या फिर वो जी बार बार न्यूक्लियर धमकी देता है न्यूक्लियर अटैक करने के लिए, क्या पाक को उस चीज़ को पनिश किया तो क्या एक कोल्ड स्टार्ट हो सकती है? जी नहीं। तो बट इस नहीं मैटर करता। जब टू वन में पार्लियामेंट पर अटैक हुआ था उसमें भी कोल्ड स्टार्ट की बात बात हुई थी, बट ऐसा नहीं चला था। और एक डिबेट का मैटर बन गया था, कंट्रोवर्शियल वो बन बन गया था, दो हज़ार फोर में डिस्कस होते रहा था। और इस चीज़ को गवर्नमेंट ने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया था। फिर हमारे जो दो हज़ार दस में आर्मी चीफ थे जनरल वी के सिंह, उन्होंने बोला था cold start couldn't be possible, possible नहीं है, ये एडिट नहीं कर सकता। ओके फ्रेंड, और ये सिक्योरिटी की बात होती है जो एशिया में जो सभी सब सब कंट्री इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच के मेनली फोकस करता है। वैसे भी इंडिया के और भी प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे चाइना से भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो जो हमारे जनरल बिपिन रावत है, उनकी स्ट्रेटेजी और कोल्ड स्टार्ट है, ये अब देखना है कि क्या मायने रखता है आने वाले टाइम में। और जब 2008 में मुंबई अटैक हुआ तो उस समय तो पूरा देश आग बबूला हो गया था और बस डर का माहौल बना हुआ था कि हाँ उस समय भी उसका फ़ायदा उठाया था पाकिस्तानी ने और वो बस इंडिया को हार्म पहुंचाना चाह रहे थे टेरर के थ्रू। ओके फ्रेंड, और पाकिस्तान जो है वो न्यूक्लियर पावर बिल्ड कर रहा है, उसको बढ़ा रहा है और परचेज कर रहा है, मिसाइल्स बना रहा है रेंज पर, और वो हमेशा धम धमकी दे रहा है कि हाँ अटैक कर देगा दिस डैट. ये बहुत वर्स्ट केस होते हैं। और पाकिस्तान को पाकिस्तान इंडियन मिलिट्री को हराना बहुत मुश्किल चीज़ है, इसलिए वो धमकाते रहते हैं। ओके फ्रेंड, फिर बात यहाँ आता है can India pull it off, और राइटर बता रहे हैं क्या पुल इट आउट ऑफ हो सकता है इंडिया। तो इस सब कंडीशन है कि हाँ इंडिया जो है एलओसी पर और अच्छे से कमांड करे, जितना और ज़्यादा एरिया को कवर कर सकता है इंडिया, जिसे पाकिस्तान ने कैप्चर कर चुका है, कैप्चर किया हुआ है कश्मीर में। ओके फ्रेंड, बट इसके लिए हमारी जो आर्मी है उसके पास कुछ मटेरियल्स एंड ऑर्गेनाइजेशन की कमी है, जिस वजह से वो एक्शन नहीं ले सकता है। कोल्ड स्टार्ट पर एग्रेसिव एक्शन लेने में प्रॉब्लम आ सकता है। सफिशिएंट सफिशिएंट मटेरियल्स इंडिया को नहीं मिल पाते, जैसे कि हाँ जो भी पाकिस्तान को एरियाज में है वहाँ की जो जियोग्राफी देखा जाए वो काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन होता है। आई मीन सियाचिन में देख लीजिए माइनस में टेम्परेचर होता है, वहीं राजस्थान की बात करें तो वहाँ पर कितना पॉजिटिव होता है गर्मी दिन, और व्हीकल्स उतने एडवांस नहीं है हमारे पास। तो इन सभी चीज़ को इम्प्रूव करना चाहिए। टैंक हुए या फिर आर्टिलरी पीसेस हुए वो उन प्लेसेस पर नहीं जा पाते उतना, तो इसलिए शॉर्टेज है आर्म्स एनिमेशन के लिए। और हाई हाई हिल पर एयर डिफेंस के लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो इस चीज़ को इम्प्रूव करना पड़ेगा, अपनी टेक्नोलॉजी इम्प्रूव करना पड़ेगा। तो इंडिया को अपने आप ऐसा बना के वर्स्ट पोजीशन में भी अपने स्ट्रेटजी को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर सकते कर सकता है। और पाकिस्तान का ये जो बार बार न्यूक्लियर वेपन से डराना वेल फ्रेंड राइटर इस बात में बताया कि केस फॉर क्लियरिटी तो इसमें एक बैलेंस बनाकर चलना चाहिए कि हाँ दोनों देश में लिमिटेड वार हमेशा इंडिया को लॉस हुआ है लिमिटेड वार स्ट्रेटेजी के कि हाँ कभी वार नहीं करेगा। बट इस चीज़ को सॉल्व करना चाहिए जो भी हो सकता है। दूसरी चीज़ कोल्ड स्टार्ट के स्टेटमेंट रखने से कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता इसको बाद में बट इंडियन आर्मी को हमेशा इस चीज़ के लिए रेडी होना चाहिए प्रिपेयर्ड होना पड़ता कि मल्टीपल एक्शन ले सकता है, वो भी काफ़ी शॉर्ट नोटिस पर और बिना पाकिस्तान पर ट्रस्ट किए हुए, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा सीज फायर को ब्रेक करता है और इंडिया कोशिश करनी चाहिए कि हाँ वो अपनी टेरिटरी को काफ़ी अच्छे से होल्ड करे और ज़्यादा कवर कर सके एलओसी के पार्ट को। वैसे ही इंटरनेशनल इशूज है। फिर ये जो चीज़ है तो दोनों देश की पॉलिटिकल लीडरशिप को बैठ मैटर को सॉर्ट आउट करना चाहिए सम, संभालना चाहिए। अब ये बात है कि हाँ सिर्फ़ गवर्नमेंट की नहीं दोनों देश की आर्मीज और गवर्नमेंट तो मिलकर कोल्ड स्टार्ट करना चाहिए और टेरर पर लग, लगाम लगाना चाहिए। Okay friends and thanks for today.